Everyone, welcome back to our class. आज हमारा जो ये पॉलिटी की पूरी एक पीडीएफ बनी हुई है, इसमें आपकी कंप्लीट पॉलिटी, आपको पूरा संविधान आपको मिल जाएगा और इसको हम अपना कंप्लीट करेंगे। जो भी क्वेश्चन आए हैं लास्ट ईयर में या जिनके आने के चांसेस हैं वो सारे इस आपको पीडीएफ में मिलेंगे। तो जो मेन मेन चीज़ें होंगी, कुछ कुछ तो आपको जो शॉर्ट ट्रिक्स थी वो कौशिक सर ने आपको करवा दी हैं। जैसे आपका है यहाँ पे मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट्स। तो फंडामेंटल राइट्स को कैसे याद करना है, क्या उनकी ट्रिक्स है, वो आप कर चुके हो। और किस किस आर्टिकल में आता है, बाकी आर्टिकल कौन से इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आपको लिस्ट दूंगी। आर्टिकल और अमेंडमेंट यानी संशोधन, उनकी मैं एक लिस्ट दूंगी कि जो जो आपको याद करने हैं। सबसे पहले है कि मूल अधिकार कौन से भाग में आता है, पार्ट थ्री में। मूल अधिकार हो गया आपका, नीति निर्देशक तत्व हो गया यानी डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, और आपका मूल कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज़, इन तीनों के पार्ट आपको ध्यान रखना है। इनमें से आता है क्वेश्चन कई बार। और जो है कि सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता दी है मूल अधिकारों को, यूएसए ने, संयुक्त राज्य अमेरिका। और हमने जो अपने मूल अधिकार है वो कहाँ से लिए हैं, यूएसए से ही लिए हैं। मूल अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है, तो राष्ट्रपति। अब सबसे पहले है कि निलंबन कब होता है, निलंबन मतलब इनको कम कर सकते हैं इनकी पावर। तो जब भी हमारा आपातकाल लगता है, इमरजेंसी, तो इस कंडीशन में मूल अधिकारों में निलंबन हो सकता है। फिर है कि आ, सुनवाई का अधिकार किसको है मूल अधिकारों के, उसमें सर्वोच्च न्यायालय। और इस इसलिए मूल अधिकारों के संरक्षक कौन है हमारी न्यायपालिका, जुडिशरी। अब क्वेश्चन है कि कारखानों अथवा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्त नहीं किया जा सकता है। चौदह वर्ष से कम का कोई भी बच्चा कारखानों में नियुक्त नहीं किया जा सकता है। फिर है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए कौन सी रिट दायर की जाती है, बंदी, प्रत्यक्षीकरण, हेबस कॉर्पस। ये सारी रिट्स आपने पुरानी क्लासेस में आपने कर चुके हैं। एक क्वेश्चन है इम्पॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि संविधान का हृदय और आत्मा किसको कहा गया है, तो ये कहा गया है आर्टिकल थर्टी टू, यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इसको जो भीमराव अंबेडकर जी थे उन्होंने कहा था कि संविधान ये क्या है आपका संविधान का हृदय और आत्मा है। अब क्वेश्चन है कि हम आदेश देते हैं, ये किससे रिलेटेड है, परमादेश यानी मैंडेमस। और मैंडेमस क्या है, एक रिट है। परमादेश का अर्थ क्या है, हम आदेश देते हैं। संपत्ति का अधिकार हटाया गया था, यह हटाया गया था आपका चौवालीस जो अमेंडमेंट हुआ था, चवालीसवां संशोधन, उसमें इसको हटा दिया गया था मूल अधिकारों की लिस्ट से।
अब जो ये है, पहले ये फंडामेंटल राइट था, मूल अधिकार था, अब ये कानूनी अधिकार बन गया, यानी विधिक अधिकार, अब ये मूल अधिकार नहीं है। अब दो चीज़ें हुई थी कि मूल अधिकारों में संशोधन हो सकता है और संशोधन नहीं हो सकता है। तो किन दो केसेस में बोला गया था कि संशोधन हो सकता है और किस में बोला गया था संशोधन नहीं हो सकता है? तो चेंज, संशोधन मतलब अमेंडमेंट। तो केशवानंद भारती विवाद में, वाद में बोला गया था कि इसमें संशोधन कर सकते हैं। मैंने आपको पहले बताया था दो केस बहुत इंपॉर्टेंट है, केशवानंद भारती और गोलकनाथ। और गोलकनाथ विवाद वाद में बोला गया था कि नहीं हो सकता, गोल ऐसे बनाया और उसके बाद बोला उन्होंने नहीं हो सकता है, इसको कैसे भी आप याद कर सकते हो। फिर है कि मूल अधिकारों को लागू करने की रिट कहाँ दायर की जाती है? उच्च न्यायालय द्वारा, इसके द्वारा दायर की जाती है। और इसमें संशोधन भी किसके द्वारा किया जाता है? किसी में भी संशोधन बनाना होता है या अमेंडमेंट करना होता है तो उसके लिए एक कानून तैयार किया जाता है। और कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? संसद के पास है। और संसद में क्या होता है? दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। इन दोनों में आपका जो है कानून पास होना चाहिए, विधेयक पास होना पड़ता है और फिर वो जाता है राष्ट्रपति के सिग्नेचर के लिए, साइन होते हैं उसमें, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होते हैं, तब जाके वो कानून पास हो जाता है। उसी से आपका फिर अमेंडमेंट होता है। तो उसका अधिकार किसके पास है? संसद के पास। फिर है कि सूचना का अधिकार, सूचना का अधिकार कब आया था? 2005 में। और शिक्षा का अधिकार, और जो सूचना का अधिकार है ये क्या है? आपका मूल अधिकार भी है, फंडामेंटल राइट भी है और विधिक अधिकार भी है। शिक्षा का अधिकार कब आया आपका? वह 1 अप्रैल 2010 में ये लागू हुआ था। फिर है राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स। अब ये किससे लिए गए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि किस देश से लिए गए हैं? आयरलैंड से। कौन से भाग में आते हैं? चार में। आपने पहले देखा फंडामेंटल राइट था, तीन में था, ये क्या हो गया फिर भाग चार में आपका नीति निर्देशक तत्व आ गए। फिर है कि कल्याण, कल्याणकारी राज्य का आदेश किस में दिया गया है? तो ये दिया गया है नीति निर्देशक तत्वों में। अब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है वाद योग्य नहीं है। वाद का मतलब इनको आप कोर्ट में इसमें चैलेंज कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, तो नीति निर्देशक तत्वों में हम नहीं कर सकते हैं। क्वेश्चन दो बनते हैं, वाद योग्य कौन है? तो वाद योग्य जो है हमारे फंडामेंटल राइट्स है, मूल अधिकार हैं, और वाद योग्य नहीं है वो है हमारा नीति निर्देशक तत्व। आपको ऑप्शन में दे दिया जाएगा कि निम्न में से वाद योग्य नहीं है, चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे तो आपको क्या चूज करना है? नीति निर्देशक तत्व। फिर है कि किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और शांति से है? तो 51 का संबंध किससे है? अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और शांति से है। ग्राम पंचायत बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्राम पंचायत का आर्टिकल आपको ध्यान रखना है 40। कब किस में आता है? ग्राम पंचायत आर्टिकल 40 में। समान नागरिक संहिता किस राज्य में लागू है? केवल गोवा में।
अब ये है कि मौलिक अधिकार की अपेक्षा राज्य के नीति निर्देशक महत्वपूर्ण है। ये किस सम, किस उसमें बोला गया था, किस संशोधन में किया गया था? ये बयालीसवें संशोधन में। मैंने आपको पहले भी बताया कि बयालीसवां और चवालीसवां संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये किस संशोधन में बोला गया था? बयालीसवें अमेंडमेंट में। फिर आपका मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य के लिए जो समिति बनाई गई थी वो बनी थी आपकी स्वर्ण सिंह समिति। और जब बयालीसवां संशोधन नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में हुआ था तो इसमें कितने मूल कर्तव्य जोड़े गए? ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटीज़ जोड़ी गई। इससे आपका दो क्वेश्चन बन गया है कि 42 अमेंडमेंट कब हुआ था? 1976 में। और इसका भाग कौन सा है? ये है आपका फोर्थ का, यानी कि फोर्थ ए भी बोल सकते हैं इसे, चार क ऐसे भी लिख सकते हैं। मूल कर्तव्य हो गया आपका फोर्थ क में, और फोर्थ में आपकी डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स। और अनुच्छेद कौन सा है आपका? 51 क, 51 ए भी लिख सकते हैं इसे। अभी 51 में देखा था आपने कौन सा था? आंतरिक सुरक्षा एवं शांति किसमें था? 51 में था। फिर आपका भारतीय संसद। अब भारतीय संसद क्या है? भारतीय संसद के कितने, पहला क्वेश्चन है कि कितने भाग हैं? तो भारतीय संसद के हैं तीन भाग, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। लोकसभा में कितने सदस्य हैं? 545। राज्यसभा में हो सकते हैं 200, वर्तमान सदस्य की बात हो रही है ये 245, और राष्ट्रपति तो फिर अलग है कि संसद को भंग करने के लिए सक्षम है। अब निर्वाचित किए जाते हैं जिनको हम इलेक्ट करते हैं, वोट देते हैं, तो वो हम 543 पे पदों पे हम पाँच सौ तैंतालीस सीटों के लिए हम क्या करते हैं? वोट देते हैं, निर्वाचित करते हैं। दो मनोनीत किए जाते हैं, ये किसके द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? राष्ट्रपति। और ये दो कौन होते हैं? एंग्लो इंडियन। ये क्वेश्चन बनता है कि किससे इंडियन कहाँ से मनोनीत किए जाते हैं? एंग्लो इंडियन से। और राज्यसभा में ये क्वेश्चन आपका एआरओ में आया था कि राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, तो राष्ट्रपति बारह सदस्यों के लिए मनोनीत कर सकता है। लोकसभा में कितने हैं? दो। उसके बाद है कि लोकसभा को हम प्रतिनिधि सदा सभा भी बोलते हैं क्योंकि हमारे प्रतिनिधि लोकसभा में जाते हैं। लोकप्रिय सदन भी बोला जाता है इसको, और निम्न सदन होता है, जबकि उच्च सदन कौन सा होता है? राज्यसभा। और स्थायी सदन भी किसको कहा जाता है? राज्यसभा को, क्योंकि इसे भंग नहीं किया जा सकता है, इसे कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता है। अब है कि संयुक्त बैठक, संयुक्त बैठक पहले किस आर्टिकल में है? 108। बैठक, इसमें आठ आ रहा है, बैठक में भी आपको आठ वाली फीलिंग आती है, तो 108 किस में आता है आपका? संयुक्त बैठक में आता है। संयुक्त बैठक एक होता है धन विधेयक और एक होता है साधारण विधेयक। तो धन विधेयक से जो रिलेटेड होता है वो केवल लोकसभा होती है।
इसको मैं आगे बताऊंगी जहाँ पे भी आएगा। लोकसभा में ही ये पारित होना जरूरी है। लेकिन जो साधारण विधेयक होता है इसकी होती है संयुक्त बैठक, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों रहेंगे। और इस संयुक्त बैठक को कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है। और कब होती है? अगर लोकसभा और राज्यसभा में कोई मतभेद है तो तब होती है हमारी संयुक्त बैठक। अब क्वेश्चन है कि राष्ट्र संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय कब होता है? प्रश्नकाल के दौरान। और एक शब्द होता है शून्यकाल। शून्यकाल आपको जो पैर पुरानी पीडीएफ मिली है उनमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो शून्यकाल किसकी देन है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। या फिर निम्न में से कौन भारत की देन है? तो वो कौन सी देन है? भारत ने ही इसको खोजा है शून्य काल को। अब ये है कि संसद के सदस्य की सदस्यता खत्म हो सकती है कितने दिन में? अगर वो साठ दिन तक एब्सेंट है तो उसकी सदस्यता खत्म हो जाती है। यही सारी चीज़ें राज्य के लिए भी अप्लाई होती है, यानी विधानसभा विधान परिषद में भी अगर कोई साठ दिन तक एब्सेंट है तो उसकी सदस्यता खत्म हो जाती है। और सांसदों का जो वेतन होता है उसको निर्णय करने का अधिकार किसके पास है? वो भी संसद के पास है। और एक क्वेश्चन है कि गणपूर्ति या फिर कोरम ये कितना होता है? संसद के लिए हो गया, विधानसभा के लिए हो गया, लोकसभा के लिए हो गया, किसी के लिए भी ये कितना है? One by ten. Quorum कितना है? एक बटे दस। ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन भी ए आर ओ में आया हुआ है, एक बटे दस होता है। फिर है कि भारत के जो पार्लियामेंट है, संसद है, उसका उद्घाटन कब हुआ था? वो हुआ था आपका नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में। और जो दोनों सत्रों सदनों का सत्रावसान यानी कि जो सत्र बनते हैं उनको ख़त्म कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। और ये उनकी क्या करता है? अध्यक्षता भी करता है लोकसभा स्पीकर। जो सांसद होता है उसको कितने रुपए मिलते हैं अपने क्षेत्र के विकास के लिए या खर्च करने के लिए? पाँच करोड़ रुपए की राशि सांसदों को मिली जाती है। और संचित निधि जो होती है हमारी, उसमें से धन निकालने का अधिकार किसके पास है? वो भी संसद संसद के पास है। फिर है एक, ये मैं आपको बाद में बताऊंगी कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षक क्या होता है, कैग, और लोक लेखा समिति भी बताऊंगी। पूरी समितियां हैं, सारी हैं, इनकी लिस्ट बनी हुई है। तो ये है कि आपको जो कैग है या नियंत्रण महालेखा है, ये अपनी रिपोर्ट किसको देता है? तो ये अपनी रिपोर्ट देता है लोक लेखा समिति को। और इसका जो लोक ले, लेखा समिति का अध्यक्ष होता है ये होता है हमारा विपक्षी दल का नेता।
तो आपने एक चीज़ ध्यान रखी कि विपक्षी दल के नेता और कहीं नहीं होता, केवल लोक लेखा समिति। जैसे हमारी कोई गवर्नमेंट है, बाय the way इस समय एनडीए की सरकार है और विपक्ष में कोई है, तो विपक्ष में जो लो नेता उनका होगा वो आपका अध्यक्ष होगा लोक लेखा समिति का। ये क्वेश्चन यहाँ पे ही ध्यान रख लीजिए, आगे भी आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जनरली आदमी इसको तो सोचता ही नहीं कि ये भी किसी का नेता हो सकता है। जनरली सबको यही लगता है या तो लोकसभा अध्यक्ष होगा या फिर राष्ट्रपति होगा, प्रधानमंत्री होगा, यही जनरली किसी न किसी के अध्यक्ष होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है, विपक्षी दल का नेता। अब आता है हमारा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति कहाँ से है? आर्टिकल बावन में इसका स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद आगे तक चलता है। राष्ट्रपति हमारी कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है। प्रथम नागरिक भी किसको कहा जाता है? राष्ट्रपति को देश का प्रथम नागरिक है। और तीनों सेवाओं सेनाओं का सर्वोच्च कौन होता है? राष्ट्रपति। ये तीनों क्वेश्चन है कि तीनों भारत में तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कौन है? राष्ट्रपति। अब ये है कि न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए? थर्टी फाइव। और एक क्वेश्चन ये भी बनता है, इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है। तो भारत जैसे हम अपने एमएलए या फिर लोकसभा के सदस्यों को भेजते हैं तो इनके लिए हम डायरेक्ट वोटिंग करते हैं, हम वोटिंग करते हैं और ये सांसद बन जाते हैं या फिर एमएलए बन जाते हैं। लेकिन राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है और इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति। ये इंपॉर्टेंट है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति। आपको ऑप्शन में चार देंगे और उनमें से एक होगा ये एकल संक्रमणीय मत पद्धति। इस पद्धति में क्या होता है कि पचास जो प्रस्तावकों की संख्या होती है वो कितनी होती है? पचास, और पचास कितनी होती है? अनुमोदकों की संख्या। तो क्वेश्चन में पूछ सकता है कि प्रस्तावक कितने होते हैं और अनुमोदक कितने होते हैं। फिर जो है कि राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी मामले कहाँ सॉल्व किए जाते हैं? सुप्रीम कोर्ट, उच्चतम न्यायालय में। समय कितना होता है राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष। और राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेते हैं? अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन भाग लेते हैं। तो इसमें ये होता है कि एक तो संसद के दोनों सदस्य, सदनों के सदस्य, यानी कि लोकसभा के सदस्य भी और राज्यसभा के सदस्य भी। इसके साथ-साथ क्या होता है, इसमें राज्य की जो विधानसभाएं होती हैं उनके सदस्य भी इसमें, विधानसभा और विधान परिषद के भी, विधानसभा और विधान परिषद के सदस्य भी इसमें भाग लेते हैं। अब राष्ट्रपति को कैसे हटा सकते हैं? महाभियोग की प्रक्रिया से। और महाभियोग संसद के किसी भी सदन में लगा सकते हैं, यानी कि या तो लोकसभा के सदस्य लोकसभा में भी कर सकते हैं और राज्यसभा में भी महाभियोग लग सकता है। महाभियोग को बोलते हैं हम इम्पीचमेंट।
तो ये समझ में आ गया आपके। अब महाभियोग लगाने से पहले क्या होता है कि पूर्व सूचना देनी पड़ती है चौदह दिन की। तो यही क्वेश्चन है कि महाभियोग के लिए पूर्व सूचना का समय कितना है, चौदह दिन। और महाभियोग का आर्टिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल सिक्सटी वन, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। फिर ये है कि अगर कोई राष्ट्रपति हट गया या कुछ भी कारण से राष्ट्रपति का जो पद है वो रिक्त हो गया, हमारे राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई या कुछ भी है, तो नया राष्ट्रपति कितने समय तक आ जाना चाहिए, छः माह तक आ जाना चाहिए। और जो शपथ शपथ है, ओथ है, वो कौन दिलाता है राष्ट्रपति को? भारत का मुख्य न्यायाधीश, यानी कि सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश है वो इनको शपथ दिलाएगा। त्याग पत्र किसको देता है राष्ट्रपति? उपराष्ट्रपति को। जनरली आप देखोगे कि जो त्याग पत्र हैं वो अपने से एक छोटे पद वाले को ही दिए जा रहे हैं, जो अपना त्याग पत्र होगा वो उपराष्ट्रपति को दिया जाएगा। अब यह है कि विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है? ये भी राष्ट्रपति को है। अब एक क्वेश्चन बनता है कि अगर राष्ट्रपति की पोस्ट खाली है तो वहाँ पे कौन बैठेगा? वहाँ पे हमारा उपराष्ट्रपति बैठ सकता है, यानी कि वो राष्ट्र एज अ राष्ट्रपति कार्य करेगा। लेकिन अगर राष्ट्रपति भी नहीं है और उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो तब कौन कार्य करेगा? ये क्वेश्चन बना हुआ है। तो सुप्रीम कोर्ट यानी उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, इन ये उसके बाद का, उस उसमें राष्ट्र एज अ राष्ट्रपति कार्य कर सकते हैं। तो ऐसे ही कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में किसने काम किया था? उच्चतम न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश थे वो थे आपके एम हिदायतुल्ला। एकमात्र यही थे जिन्होंने कि न्यायाधीश होते हुए राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। अब ये है कि मैंने अभी पहले आपको बताया था कि साधारण विधेयक होता है और एक होता है धन विधेयक। तो जो राष्ट्रपति होता है उसको कोई पावर नहीं है पुनर्विचार के की, किसमें? धन विधेयक में। बाकी विधेयकों में तो राष्ट्रपति लौटा सकता है कि इसमें दोबारा से विचार कीजिए, लेकिन जो धन विधेयक होता है इसमें केवल पावर है लोकसभा के पास, बाकी राज्यसभा के पास नहीं, राज्यसभा के पास भी नहीं है। तो ये ध्यान रखना है। फिर है कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस, कौन से आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है? आर्टिकल 123। और अगर राज्यपाल का अध्यादेश बोले तो 213, 123 तो इसका है राष्ट्रपति का, और राज्यपाल का किस में लगता है? राज्य में, तो ये कितना है? 213, इसी से मिलता जुलता है। और ये इसका कौन सा अधिकार है? विधायी अधिकार। और अध्यादेश कितने समय तक जारी रहता है, प्रभावी रहता है? छः हफ्ते तक।
सेम राष्ट्रपति का भी और राज्यपाल का भी। और राष्ट्रपति का अगर वेतन देखा जाए तो कितना है? डेढ़ लाख रुपए। पेंशन इनको मिलती है नब्बे हज़ार रुपये। प्रथम राष्ट्रपति कौन थे हमारे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और ये किसके द्वारा बनाए गए थे? तो ये संविधान सभा द्वारा। कल मैंने आपको संविधान सभा बताया था, तो प्रथम राष्ट्रपति किसके द्वारा नियुक्त किए गए थे? संविधान सभा से। दूसरा क्वेश्चन है कि सर आज तक जो है कि सर्वसम्मति से कौन राष्ट्रपति बने, यानी कि निर्विरोध, कोई दो दलों के बीच नहीं है, सर्वसम्मति से बने आपके नीलम संजीव रेड्डी। फिर है कि किन राष्ट्रपतियों में से दार्शनिक राजा किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को। ये हमारे देश के दूसरे राष्ट्रपति थे। ट्रेड यूनियन किससे संबंधित है? तो ये है बीवी गिरी से। मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? एपीजे अब्दुल कलाम। ये तो बहुत लोगों को पता होगा। मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? एपीजे अब्दुल कलाम। राष्ट्रपति भवन किसने डिजाइन किया था? ये किया था एडविन ल्यूटी ल्यूटियंस ने। अलग क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन है, इसे भी ध्यान रखेंगे। एडविन लुटियंस ने, उसकी लुटिया डूब गई थी राष्ट्रपति भवन डिजाइन करने में। फिर एक आता है कि राष्ट्रपति शासन, इसका आर्टिकल कौन सा है? तीन सौ छप्पन। तीन टाइप के आपातकाल लगते हैं, आपातकाल वाले चैप्टर में बताऊंगी। तो आ, दूसरे टाइप का ये है जो कि है राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन। पहला होता है तीन सौ बावन, फिर चार का गैप करके तीन सौ छप्पन, फिर चार का गैप करके तीन सौ साठ। अब ये है कि राष्ट्रपति से रिलेटेड कुछ तथ्य हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं, इन्हें आप खुद पढ़ लीजिएगा। जो जो नई नई चीज़ें आपको मिले उसे आप नोट डाउन कर सकते हैं। फिर है हमारा उपराष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति आता है आपका बावन में, इसमें प्लस ग्यारह जोड़ते हैं हम तो आर्टिकल आता है सिक्सटी थ्री। सिक्सटी थ्री किससे रिलेटेड है? उपराष्ट्रपति से। क्वेश्चन है कि सबसे कम समय के लिए उपराष्ट्रपति कौन बना था? तो ये बने थे आपके बीवी गिरी। और उपराष्ट्रपति का जो सभापति होता है या उपराष्ट्रपति कहाँ का सभापति होता है, तो ये होता है राज्यसभा का। तो सेम क्वेश्चन बन सकता है कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है, तो वो होता है हमारा उपराष्ट्रपति। अब ये है कि उपराष्ट्रपति को कौन हटा सकता है पद से, तो ये संसद को अधिकार है, वही लोकसभा की सम्मति से ये राज्यसभा इसे हटा सकती है, लेकिन उसको लोकसभा की क्या है, सहमति लेनी पड़ेगी। अब मत का प्रयोग कब कर सकता है उपराष्ट्रपति? जनरली मत का प्रयोग नहीं करता, लेकिन जब मत बराबर हो जाए तो उपराष्ट्रपति को भी अपने मत का प्रयोग करने का अधिकार है।
अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ऐसे कौन से लोग होते हैं जो राष्ट्रपति के चुनाव में तो भाग नहीं ले सकते लेकिन उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, तो ये होते हैं संसद के मनोनीत सदस्य। दो उसने दो लोकसभा में होते मनोनीत और बारह राज्यसभा में होते, तो ये बारह और दो चौदह सदस्य जो हैं ये उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, जबकि राष्ट्रपति के चुनाव में ये भाग नहीं ले सकते। राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस जो स्टेट के विधानसभा और विधान परिषद के सदस्य ले सकते हैं। प्रथम जो उपराष्ट्रपति बने थे ये हमारे बने थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और ये द्वितीय राष्ट्रपति भी बने थे। जो चुनाव होता है ये संसद के दोनों सदनों द्वारा होता है। राष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों द्वारा होता है। हटाने का प्रस्ताव अगर जो शुरू किया जाता है, प्रस्ताव राज्यसभा में लाया जाता है राष्ट्रपति को, जबकि सॉरी उपराष्ट्रपति का, जबकि जो राष्ट्रपति को हटाने के लिए जब महाभियोग लगाया जाता है वो किसी भी सदन में कर कर सकते हैं, या तो लोकसभा या फिर राज्यसभा। जबकि लेकिन जो उपराष्ट्रपति की बात है तो यहाँ प्रस्ताव लाया जाएगा केवल राज्यसभा में। कार्यकाल इनका पाँच वर्ष होता है। गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति। और वेतन कितना है इनका? एक लाख पच्चीस हजार। डेढ़ लाख किसका था? इनसे ऊपर राष्ट्रपति का। फिर आता है राज्यसभा। राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा हमारा स्थायी सदन है। क्वेश्चन बनता है, बहुत बार बनता है कि इस निम्न में से स्थायी सदन कौन सा है, तो वो होती है हमारी राज्यसभा। इसको विघटित नहीं किया जा सकता। अधिकतम संख्या कितनी है राज्यसभा की? ढाई सौ। और वर्तमान कितनी है? दो सौ पैंतालीस। दो सौ पैंतालीस में से आपके दो सौ उनतीस तो राज्यों से आते हैं, टू ट्वेंटी नाइन, चार आपके यूनियन टेरिटरीज से आते हैं, केंद्र शासित राज्यों से, और बारह हमारे मनोनीत किए जाते हैं राष्ट्रपति द्वारा। अब यह है कि प्रथम जो अभिनेत्री थी जो कि राज्यसभा के लिए मनोनीत की गई थी वो कौन थी? नरगिस दत्त। जो प्रथम राज्यसभा सांसद बनी थी वो थी आपकी नरगिस दत्त। और राज्यसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधि किस राज्य से हैं? उत्तर प्रदेश। हर जगह वैसे उत्तर प्रदेश से ही है, लोकसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद हो या फिर राज्यसभा हो, सब में कौन सा है? उत्तर प्रदेश। न्यूनतम आयु कितनी है राज्यसभा के लिए? तीस वर्ष। राष्ट्रपति की आपने देखी थी अभी पैंतीस थी, राज्यसभा के लिए तीस है और लोकसभा के लिए पच्चीस है। कार्यकाल होता है इसमें छः वर्ष, जबकि लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, बाकी सबका पाँच होता है। राज्यसभा का कार्यकाल छः वर्ष होता है। और वही फिर से कोरम कितना है, गणपूर्ति या फिर कोरम संख्या कितनी है? एक बटे दस, यानी पच्चीस। एक बटे दस टोटल संख्या का निकलता है। अगर ढाई सौ इसकी टोटल है, मैक्सिमम है, तो इसका एक बटे दस निकालेंगे तो कोरम संख्या कितनी हो गई? पच्चीस। लेकिन क्वेश्चन यही पूछा जाता है एक बटे दस का।
अब भंग करने का अधिकार किसी को है या नहीं, ये क्वेश्चन बनता है कि निम्न में से राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसको है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल या किसी को नहीं? तो किसी को इसका अधिकार नहीं है। अब आता है धन विधेयक। तो धन विधेयक में क्या होता है कि लोकसभा में जाता है ये, और इसको डिसाइड कौन करता है कि धन विधेयक है या नहीं, तो इसको डिसाइड करता है लोकसभा अध्यक्ष या लोकसभा स्पीकर। वो डिसाइड करता है कि ये धन विधेयक है। फिर ये लोकसभा में पारित, लोकसभा में जाता है और लोकसभा भेजती है इसको राज्यसभा में। राज्यसभा में, और राज्यसभा में कितने दिन के लिए रहता है? चौदह दिन के लिए। अब अगर चौदह दिन में इन्होंने लौटा लिया तो ठीक है, नहीं तो ये धन विधेयक अपने आप ही पारित हो जाता है, बस ये नाम के लिए जाता है राज्यसभा में। धन विधेयक का अधिकार किसको है? केवल लोकसभा को। तो ये क्वेश्चन बनता है कि कितने दिन में उसे लौटाना पड़ता है? चौदह दिन में। अब है कि निर्वाचन कैसे होता है राज्यसभा के सदस्यों का, तो ये होता है राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा। अभी आपने ऊपर पढ़ा था कि फिल्म अभिनेत्री कौन थी जो राज्यसभा की सदस्य थी, वो थी नरगिस। और फिल्म अभिनेता कौन थे आपके? प्रथम पृथ्वीराज कपूर। ये प्रथम की बात हो रही है, वैसे तो अभी बहुत से हैं। तो प्रथम थी आपकी नरगिस दत्त और जो अभिनेता थे वो थे आपके पृथ्वीराज कपूर। और राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव, तो महासचिव थी हमारी बी एस रमा देवी। और राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन हुआ था हमारा तीन अप्रैल 1952 में। और सेम से वही है कि किसी भी सदन के दो सत्रों के बीच अंतराल कितना होना चाहिए, चाहे लोकसभा की बात हो, विधानसभा की बात हो या फिर राज्यसभा की, वो दो सत्र हो रहे हैं, अगर दो मीटिंग्स हो रही हैं तो उनके बीच जो अंतराल है वो छः महीने से अधिक नहीं होना चाहिए। यानी कि एक साल में मैक्स कितने हो सकते हैं, न्यूनतम दो सत्र हो सकते हैं छः छः महीने के। होने के लिए तो और हो सकते हैं, लेकिन अगर अंतराल देखा जाए कि अधिक से अधिक अंतराल कितना होना चाहिए, छः महीने का। फिर आता आपका लोकसभा। तो लोकसभा में क्या है, यह है भारतीय जनता का प्रतिनिधित्व यहाँ होता है लोकसभा में, और प्रत्यक्ष निर्वाचित सदन भी इसे कहा जाता है। वर्तमान में संख्या है 545, जिसमें से 543 आपके डायरेक्ट चुने जाते हैं और दो एंग्लो इंडियन से आपके मनोनीत किए जाते हैं। और ये 545 किसके द्वारा है, द्वितीय संशोधन अधिनियम 1952 या सेकंड अमेंडमेंट जो हुआ था 1952, उसके अनुसार ये संख्या है। लोकसभा में जो सीटों का आवंटन होता है कि सीटें कैसे डिसाइड होती हैं, जैसे हमारे उत्तराखंड में भी पाँच लोकसभा सीटें हैं, तो ये जनसंख्या के आधार पर होती है। और ये जनसंख्या कितनी होनी चाहिए, साढ़े सात लाख से अधिक।
और अभी तक जो लोकसभा का चल रहा है हिसाब किताब, ये नाइन्टी सेवन, 1971 की जनसंख्या के, 1971 की जनसंख्या के आधार पर चल रहा है और 2026 तक ये ऐसे ही चलता रहेगा, उसके बाद ये चेंज किया जाएगा। और लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार बढ़ाया गया है अभी तक? इमरजेंसी के टाइम पे क्या होता है कि लोकसभा का कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है और कितने वर्ष, कितने समय तक के लिए बढ़ाया जा सकता है? एक वर्ष तक के लिए इसे हम बढ़ा सकते हैं। और ये केवल एक बार बढ़ाया गया है जब 1975 की इमरजेंसी लगी थी और कितने समय के लिए बढ़ाया गया था? छः माह के लिए। प्रथम जो आम चुनाव हुए थे इसमें जो कब हुए थे ये? ये हुए थे आपके 1952 में, उन्नीस सौ बावन में प्रथम आम चुनाव हुए थे। और न्यूनतम आयु, तो लोकसभा के सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी है? 25 वर्ष। अभी आपने राज्यसभा के देखी उसमें कितनी थी? 30 वर्ष। और सबसे ज़्यादा किसके हैं लोकसभा के सदस्यों की संख्या? सबसे पहला है यूपी। यूपी सब में पता है, सबको पता होता है, लेकिन आपको ध्यान रखने हैं दो, बाकी दो, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल, ये दोनों भी ध्यान रखने हैं क्योंकि क्रम डिसाइड करने के लिए बहुत बार पूछा रहता है, तो आपको अगर स्टार्टिंग के तीन ध्यान हैं तो आप उसे कर लेंगे। अब जो केंद्र शासित यानी यूनियन टेरिटरीज हैं उनमें सबसे ज़्यादा किसका है? तो वो है आपकी दिल्ली। और दिल्ली में संख्या कितनी है इसकी लोकसभा के सदस्यों की? सात। कार्यकाल होता है पाँच वर्ष, यहाँ पे देख रहे हैं आप। और ये देखिए कि संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है, कितना बढ़ा सकती है? एक वर्ष के लिए। कब बढ़ाएगी? आपातकाल की स्थिति में, इमरजेंसी के टाइम पे। गणपूर्ति, गणपूर्ति या कोरम संख्या कितनी है? एक बटे दस, वन बाई टेन होती है, सबकी वन बाई टेन ही होती है। और सदस्यता कब समाप्त हो जाती है? जब वो दो माह यानी कि साठ दिन तक अब्सेंट रहे कोई भी सदस्य। फिर है कि वेतन कितना मिलता है सांसदों को? तो सांसदों को वेतन मिलता है पचास हजार रुपये। आपको एक तरफ से लिखते हुए जाना है, पहले कित प्रधान सॉरी राष्ट्रपति को कितना मिल रहा है, फिर उपराष्ट्रपति को कितना है, सांसदों को कितना मिल रहा है। अब त्यागपत्र, जो त्यागपत्र होता है सांसद वो किसको देते हैं? तो वो देते हैं लोकसभा स्पीकर को अपना त्यागपत्र सौंपते हैं। और पेंशन की जो व्यवस्था है इनकी सांसदों की, वो कब से शुरू हुई? 1976 से। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इनकी अपनी तो पेंशन है, लेकिन वर्तमान में जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनकी पेंशन बंद हो गई है। ओपीएस उनके लिए है, सॉरी एनपीएस उनके लिए है, न्यू पेंशन स्कीम, जिसमें कोई भी पेंशन नहीं है, बहुत कम है पेंशन।
फिर से है कि दो बैठकों के बीच अंतराल कितना होना चाहिए? छः माह, पहले भी था। और लोकसभा को भंग करने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है, प्रधानमंत्री की सलाह में, सलाह के द्वारा इसको भंग कर सकता है। और लोकसभा का अभिरक्षक या गार्जियन भी बोल सकते हैं, किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लोकसभा अध्यक्ष को। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष हैं आपके ओम बिरला। ये सारी लिस्ट मैं आपको दूंगी, जो वर्तमान में कौन क्या क्या है, ये लिस्ट भी आपको ध्यान रखनी है। एक आपको जो दिवस होते हैं, जैसे हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, ये टाइप के क्वेश्चन भी बनते हैं। कुछ कुछ लिस्ट आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। एक तो आर्टिकल की लिस्ट आपको मिलेगी, एक वर्तमान में कौन क्या क्या है, चाहे वो उत्तराखंड का हो या फिर भारत का हो, वो लिस्ट भी आपको मिलेगी, और एक दिवस वाली लिस्ट भी आपको मिलेगी। अब लोकसभा का नेता कौन होता है? ये होता है प्रधानमंत्री। लोकसभा का नेता किसे कहा जाता है? प्रधानमंत्री को। धन विधेयक कहाँ प्रस्तावित होता है? केवल लोकसभा में। मैंने बताया आपको मनी बिल कहाँ कहाँ प्रस्तावित होता है? लो, केवल लोकसभा में। और लोकसभा में अधिकतम तारांकित प्रश्न कितने पूछे जा सकते हैं? तो ये पूछे जा सकते हैं आपके ट्वेंटी। अविश्वास प्रस्ताव कहाँ लाया जाता है? लोकसभा में। फिर है कि लोकसभा का सबसे बड़ा क्षेत्र कौन सा है? तो ये है आपका लद्दाख। और अगर पूछा जाए कि अनुसूचित जनजाति के हिसाब से सर्वाधिक कौन प्रतिनिधित्व करता है, तो ये करता है आपका एमपी। अब लोकसभा के तीन सत्र होते हैं, जैसे अभी आपने देखा कि दो सत्रों के बीच मैक्सिमम कितना टाइम होना चाहिए, तो दो छः महीने का। तो लोकसभा के जो तीन सत्र होते हैं, पहला होता है बजट सत्र, दूसरा होता है मानसून सत्र और तीसरा होता है आपका शीतकालीन सत्र। और अगर अभी मैंने एक जो बताया था कि 1975 में आपका कार्यकाल छः महीने बढ़ाया था, तो वो कौन सी लोकसभा थी जिसका पाँच वर्षों से अधिक तक समय रहा था, वो थी आपकी पांचवी लोकसभा। अब है लोकसभा अध्यक्ष या फिर स्पीकर, लोकसभा स्पीकर। अब इसका चुनाव कैसे होता है? तो जो लोकसभा के सदस्य होते हैं, यानी कि जो सांसद होते हैं, वो आपस में मिलकर एक अपने लिए स्पीकर का चुनाव कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले एक अस्थायी या फिर उसे बोलते हैं प्रोटेम स्पीकर, उसकी नियुक्ति करनी पड़ती है। जैसे अगर बाय the way आज चुनाव है तो संसद तो बन गई, लोकसभा तो बन गई, अब जब तक लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होता है, इस बीच एक अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है, वो करता है राष्ट्रपति, और उसको क्या बोलते हैं हम? प्रोटेम अध्यक्ष। और जो अध्यक्ष होता है वो अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो वो देता है आपका लोकसभा उपाध्यक्ष को। राष्ट्रपति किसको दे रहा था? उपराष्ट्रपति को। तो और अध्यक्ष किसको दे रहा है? लोकसभा उपाध्यक्ष को। और इसको कोई अपने पद से हटा सकता? हाँ जी हटा सकता है। तो लोकसभा के जो सदस्य होते हैं ये मिलकर इसको अपने पद से हटा सकते हैं। वेतन की बात करें तो वेतन मिलता है एक लाख पच्चीस हजार रुपये स्पीकर को।
अब अगर जैसे स्पीकर भी छुट्टी पे है तो स्पीकर नहीं है तो उपाध्यक्ष यानी डिप्टी स्पीकर काम चल काम संभालेगा, लेकिन अगर दोनों के दोनों नहीं हैं तो उस टाइम पे लोकसभा की गतिविधियों को कौन देखता है? तो वहाँ पे जो सर्वाधिक वरिष्ठ सदस्य होगा, सबसे वरिष्ठ जो होगा वो उसकी आपके सारी जो गतिविधियां हैं लोकसभा की उसको देखेगा। फिर है कि संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है। संयुक्त बैठक कब होती है? जब साधारण विधेयक होता है, दोनों के बीच विवाद हो राज्यसभा और लोकसभा के लोकसभा में, तो इसकी अध्यक्षता करता है आपकी स्पीकर। और संयुक्त बैठक को बुलाता कौन है? राष्ट्रपति। और एक क्वेश्चन फिर से वो है कि धन विधेयक को प्रमाणित कौन करता है, यानी ये कौन बताएगा कि ये विधेयक धन विधेयक है या फिर नहीं, ये बताने का काम भी होता है आपका लोकसभा अध्यक्ष का। अब नियम समिति बनती है एक, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया था लोक लेखा समिति, उसका अध्यक्ष कौन था? उसका था विपक्षी दल का नेता। वैसे ही एक समिति होती है नियम समिति, तो नियम समिति का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो ये भी होता है लोकसभा स्पीकर। अब बाय the way कहीं पे टाई हो गया है किसी विधेयक में, तो अब ऐसे कौन होगा कि जिसका निर्णायक मत होता है? तो निर्णायक मत किसका होता है आपका? लोकसभा अध्यक्ष का। संयुक्त बैठक को बुलाने का अधिकार भी किसके पास है? लोकसभा अध्यक्ष के पास है। अब था कि प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। तो गणेश मा, वासुदेव मा, मावलंकर, या फिर इसे जीवी मावलंकर भी बोलते हैं, और इन्हीं को बोला जाता है लोकसभा के पिता। और आयंगर क्या थे आपके उपाध्यक्ष, तो दोनों साउथ इंडियन थे, ये ध्यान रखना है कि अध्यक्ष भी साउथ इंडियन है, स्पीकर भी और डिप्टी स्पीकर भी आपका साउथ इंडियन थे। तो और ऐसे कौन राष्ट्रपति थे जो कि पूर्व में स्पीकर रहे हैं? तो वो थे आपके नीलम संजीव नीलम संजीव रेड्डी जी, ये आपके पहले स्पीकर रहे हैं। और लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव किसके लिए लाया गया था, ऐसे कौन से स्पीकर थे जिनके लिए अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? तो ये थे के एस हेगड़े। बहुत हेगड़ी मारता था ये आदमी, तो इसके लिए क्या लेके आया गया? अविश्वास प्रस्ताव। और वर्तमान में कौन है आपके? ओम बिरला। अब यहाँ पे है कि प्रथम उपाध्यक्ष ये है अनंत शयनम आयंगर। मालवंकर मावलंकर आपके अध्यक्ष थे और उपाध्यक्ष कौन थे आपके? अनंत शयनम आयंगर। और पद पर रहते हुए जो अध्यक्ष दिवंगत हुए थे, यानी कि मृत्यु को हुई थी जिनकी, वो थे आपके बाल योगी जी, जी एम सी बाल योगी, इनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई थी।
और जैसे विपक्षी दल का नेता भी बताया मैंने कि लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है, उसको मान्यता कौन देता है कि ये आदमी विपक्षी दल का ने, नेता है, तो उसको मान्यता देने का अधिकार भी किसके पास है? लोकसेवा लोकसभा के अध्यक्ष के पास है। प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी लोकसेवा लोकसभा की? वो थी श्रीमती मीरा कुमार। और ये प्रथम दलित महिला भी थी। लास्ट इससे पहली जो 2014 से पहले लोकसभा थी कांग्रेस की, उसमें थी हैं। दूसरी महिला अध्यक्ष कौन थी? सुमित्रा महाजन। ये थी आपकी 2014 वाली लोकसभा में। फिर आता है हमारा प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है हमारे राष्ट्रपति द्वारा। अब जैसे सांसद गए हैं, लोकसभा के जो सदस्य हैं वो अपने में से एक बहुमत दल का नेता चुन लेते हैं और उसकी नियुक्ति फिर ऑफिशियली कौन नियुक्त करता है उसे? राष्ट्रपति। और शपथ भी कौन दिलाता है? राष्ट्रपति ही प्रधानमंत्री को शपथ दिलाता है। मंत्रिमंडल की बैठक जो होती है उसकी अध्यक्षता कौन करता है? ये भी प्रधानमंत्री करता है। अब जो हमारे यहाँ पे संसदीय शासन प्रणाली जो सर्वप्रथम कहाँ हुई थी? वो हुई थी ब्रिटेन में, और यहीं से हमारे यहाँ भारत में भी संसदीय शासन प्रणाली यहीं से ही अडॉप्ट की गई है। अब ऐसी कौन सी पार्टी है जिसने दो वर्ष में दो प्रधानमंत्री दिए थे? तो ये थी जनता पार्टी। और प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम उम्र क्या है? 25 वर्ष। जब लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 है तो उन्हीं में से ही प्रधानमंत्री बनता है, तो प्रधानमंत्री की भी क्या होगी? 25 वर्ष। प्रधानमंत्री का जो पद है वो कैसा पद है? वो संविधान द्वारा सृजित पद है। अब ऐसा कौन सा प्रधानमंत्री था जो कि जब उन्होंने पद ग्रहण करा था तो वो विधानसभा के सदस्य थे। ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं, तो बाद में इनको फिर से चुनाव लड़ना पड़ता है और लोकसभा की सदस्यता हासिल ग्रहण करनी पड़ती है। तो H D Deve Gowda, H D Deve Gowda का नाम आपने उत्तराखंड वाले में भी पढ़ा था, जब उत्तराखंड राज्य निर्माण आंदोलन के टाइम पे भी ये नाम सुना था आपने। तो एच डी देवगौड़ा का क्या थे? विधानसभा के सदस्य थे। और लोकसभा में विश्वास मत प्राप्त किए बिना प्रधानमंत्री कौन बन गया था? ये बन गए थे आपके चौधरी चरण सिंह। और चौधरी चरण सिंह ही ऐसे थे जो कि संसद के किसी भी अधिवेशन में इन्होंने भाग नहीं लिया था। बहुत चौधरी बनते थे, बिना विश्वास मत के प्रधानमंत्री भी बन गए और ना ही किसी इन्होंने अधिवेशन में भाग लिया। फिर है कि प्रथम गैर कांग्रेसी और सबसे अधिक उम्र का प्रधानमंत्री कौन था? तो प्रथम सबसे अधिक उम्र का प्रधानमंत्री भी मोरारजी देसाई था और प्रथम गैर कांग्रेसी भी, मतलब जो कांग्रेसी नहीं था, कांग्रेस पार्टी से बिलोंग नहीं करता था, वो भी मोरारजी देसाई जी थे ही, जी ही थे। तो ये जब मैंने याद किया था तो मुझे तो सर ने ऐसे ही याद कराया था, तो दिन भर वो गाना गाते रहते थे, मोरारजी कितना बूढ़ा है, तो मैंने ऐसे ये याद कर लिया था और अभी तक भी मुझे ऐसे ही याद है। और सबसे कम उम्र के जो प्रधानमंत्री थे वो थे आपके राजीव गांधी जी। और जो थे कि संसद द्वारा मतदान करके इनको अपने पद से अपदस्थ कर दिया था, पद से हटा दिया था, वो कौन थे? ये थे वीपी सिंह। इन्हें विश्वनाथ प्रताप सिंह इनका नाम था। अब हमारा एक फ्रेंड था विश्वनाथ, तो उसी के नाम से हमने जोड़ के इसे बना दिया था कि विश्वनाथ अच्छा आदमी नहीं था, उसे हमने पद से हटा दिया। हम लोग जनरली नाम, किसी का नाम जोड़ जोड़ के ही याद करते हैं, तो विश्वनाथ को अगर हम जानते हैं तो उसको देख के हम हमेशा यही बोलेंगे कि इसको पद से हटा दिया था। अब ऐसा कौन था कि जिसकी मृत्यु देश से बाहर हुई थी? तो मृत्यु जो हुई थी लाल बहादुर शास्त्री जी की बाहर हुई थी। सबको पता है कि ताशकंद में इनकी मृत्यु हुई थी। ताशकंद कहाँ है? रूस में, वहाँ इनकी मृत्यु हुई थी। जय जवान जय किसान का नारा भी इन्होंने दिया था। अब क्वेश्चन बनता है कि राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। योजना आयोग का भी, जिसका नाम बदल के अब नीति आयोग हो गया है, इसका अध्यक्ष भी कौन होता है? प्रधानमंत्री ही होता है। आज हम इतना ही करते हैं। अब अगली क्लास में इसके आगे की जो पीडीएफ है या जो भी सारे टॉपिक बचे हुए हैं उनको हम क्लियर करेंगे। आप जितने भी हैं इसके सारे आप नोट डाउन कर सकते हैं, अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।